नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। कल पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री का शपथ ग्रहण किया, प्रधानमंत्री पद का। वहीं दूसरी ओर कल 30 मंत्रियों ने भी शपथ ग्रहण किया, जिसमें लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान भी शामिल थे। वहीं शपथ ग्रहण करने के बाद चिराग पासवान खुश और भावुक दोनों नजर आए। मीडिया से उन्होंने बातचीत की और बातचीत में इसका श्रेय पूरा उन्होंने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया है। तो चलिए हम खबर में विस्तार से जानेंगे कि चिराग पासवान ने मंत्री पद का शपथ लेने के बाद पीएम मोदी को श्रेय देते हुए उन्होंने क्या कुछ कहा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को। एलजेपी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष और हाजीपुर लोकसभा सीट से सांसद बने चिराग पासवान ने बीते रविवार को केंद्र में मंत्री पद की शपथ ली। उन्होंने मोदी कैबिनेट में मंत्री की शपथ ग्रहण की, उन्हें मंत्री बनाया गया। मंत्री पद की शपथ लेने के बाद वे खुश होने के साथ थोड़े चिराग पासवान भावुक भी दिखे। पत्रकारों से बातचीत में चिराग पासवान ने प्रतिक्रिया देते हुए इसका पूरा श्रेय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया। पत्रकारों के सवालों के जवाब में सांसद चिराग पासवान ने कहा कि ये बड़े पल से ज्यादा बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। मेरे प्रधानमंत्री जी का मुझ पर यह विश्वास करके इतनी बड़ी जिम्मेदारी मेरे कंधों पर देना, मेरा पूरा ध्यान इस पर रहेगा कि पूरी ईमानदारी से और पूरी मेहनत के साथ जो जिम्मेदारी प्रधानमंत्री की ओर से दी गई है उसको मैं पूरा करूं। आगे बातचीत में चिराग पासवान ने कहा कि जितने भी पारिवारिक और राजनीतिक तौर पर उतार चढ़ाव हुए उनसे वो गुजरे हैं। उन्होंने कहा कि आज से ढाई तीन साल पहले मैंने ये भी नहीं सोचा था कि मैं कहीं से चुनाव भी लड़ पाऊंगा। ऐसे में पूरा श्रेय प्रधानमंत्री को जाता है। एक सिंगल सांसद वाली पार्टी पर प्रधानमंत्री जी ने इतना भरोसा जताया, विश्वास करके पांच सीटें दी। मैं भी उनके विश्वास पर खरा उतरा हूं। पांच की पांच सीटें मैंने उन्हें दी। आज जो नई जिम्मेदारी मिली है उसे भी हम निभाएंगे। बता दें कि चिराग पासवान की पार्टी एलजेपी रामविलास को इस बार लोकसभा चुनाव में पांच सीटें दी गई थी। 2014 और 2019 में चिराग पासवान ने खुद जमुई से चुनाव लड़ा था और जीते भी थे। इस बार उन्होंने खुद हाजीपुर से लड़ा और जीत हासिल की। जमुई से उन्होंने अपने बहनोई अरुण भारती को उतारा था, वो भी जीत गए हैं। अन्य तीन सीटों पर भी जीत मिली है। अब चिराग पासवान कैबिनेट में मंत्री बने हैं। तो जैसा कि आपने देखा, बीते दिन चिराग पासवान ने मोदी कैबिनेट में मंत्री पद की शपथ ग्रहण की, जिसके बाद उन्होंने पत्रकारों से भी बातचीत की और उन्होंने कहा कि ये बड़ा पल से कहीं ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी है जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुझ पर विश्वास जताया, भरोसा जताया। मेरा ये कर्तव्य, ये दायित्व बनता है कि उनकी उम्मीदों पर मैं खरा उतर सकूं और मुझे जो भी जिम्मेदारी दी गई है उसको मैं पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ निभा सकूं। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आज से दो तीन साल पहले जिस तरीके से मेरे पारिवारिक और राजनीतिक जीवन में उतार चढ़ाव हो रहे थे, मैंने कल्पना भी नहीं की थी कि मैं कहीं से चुनाव भी लड़ पाऊंगा। एक सिंगल सांसद वाली पार्टी को पीएम मोदी ने पाँच सीट दी, हम पर भरोसा जताया और हम भी उनके उम्मीदों पर खरे उतरे। जो हमें पाँच सीट लोकसभा की दी गई थी, हम वो पाँच सीट जीतने में कहीं ना कहीं सफल हुए और अब जो हमें ज़िम्मेदारी दी गई है, हमें मंत्री बनाया गया, हम इस पर भी पूरी ईमानदारी के साथ खरे उतरेंगे। फ़िलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए ek news 24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल ek news 24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें फेसबुक पर देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।